नमस्कार, मैं anchalgoomber आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल healthmeter में। आज मैं आपको hunza चाय के बारे में बताऊंगी। ये hunza वैली के लोग इस चाय को पीते हैं जो कि नॉर्मल पॉपुलेशन से कहीं गुना ज़्यादा ज़िंदगी, लंबी ज़िंदगी जीते हैं। कई बार 120 साल और कई लोग 160 साल तक एक हेल्दी लाइफस्टाइल जीते हैं। ये जो चाय है इसे पीने से मोटापा बहुत ही तेज़ी से कम होता है। ये एंटी एजिंग का काम करती है और जिन जो लोग डायबिटिक हैं या फिर अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है उनके लिए भी ये एक मिरेकल का काम करती है। ये एक जादुई चाय के समान मानी जाती है और ये बाकी हर्बल टी जैसे ग्रीन टी हो गई, सिनेमन tea हो गई, बाकी हर्बल टी के सौ, सौ गुना ज़्यादा इसका अच्छा फल मिलता है इस चाय को पीने का। ये बहुत ही अच्छी चाय है, एंटीऑक्सीडेंट है, लो कैलोरी है, हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है जो कि हमें अलग-अलग बीमारियों से लड़ने में मदद करती है। ये हमारे बॉडी में हीमोग्लोबिन, खून की जो कमी होती है उसको भी दूर करती है और हमारे ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल में रखती है और टेस्ट में भी बहुत अच्छी होती है। इसे तैयार करना बेहद आसान है। इसे आप घर पर मौजूद चीज़ों से ही तैयार कर सकते हैं। आपको मार्केट से कुछ भी ख़रीदना नहीं पड़ेगा। बहुत आसानी से और बहुत सस्ते दाम में ये आपकी तैयार हो जाएगी और इसे आप खाने के बाद या खाने से पहले कभी भी पी सकते हैं। ये आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेगी, आपके वेट को बहुत जल्दी कम करेगी। ये चाय वेट कम करने में बहुत मदद करती है क्योंकि जो इसमें मौजूद चीज़ें, जो इसमें मैंने चीज़ें आपको बताऊंगी डालनी है, वो हमारे अंदर जो फैट जमा होता है उसको निकाल कर बाहर फेंकती है। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं आपको बताती हूँ इसमें क्या डलेगा। सबसे पहली चीज़ है दालचीनी। अगर आप 2 कप चाय तैयार कर रहे हैं तो आपको एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का लेना है, 2 इलायची लेनी है। ये 2 कप की रेसिपी बता रही हूँ, अगर एक लेनी है तो एक एक कम कर लें। 2 छोटी हरी इलायची लेनी है आपको। इसके बाद आपको लेना है 2 कप तैयार करने के लिए आप 3 मिंट लीव्स, पुदीना के 3 पत्ते लेंगे आप। इसके अलावा तुलसी के पत्ते भी हम इसमें डालेंगे। 2 कप में 2 तुलसी के पत्ते और लेंगे थोड़ा सा गुड़, गुड़ का छोटा सा टुकड़ा लेंगे हम स्वाद अनुसार। इन सभी चीज़ों को हम अगर बना रहे हैं 2 कप तो 3 कप पानी में डाल के उबालेंगे क्योंकि उबलने के बाद थोड़ा कम हो जाएगा। इन सभी चीज़ों को मैं आपको दोबारा बताती हूँ मैंने क्या-क्या लिया है। मैंने एक छोटा सिनेमन का यानी दालचीनी का टुकड़ा लिया है, मैंने तुलसी की कुछ पत्तियाँ ली हैं और मैंने लिया है पुदीने की 3 पत्तियाँ और मैंने ली है 2 छोटी इलायची।
और गुड़ का छोटा सा टुकड़ा। इन सभी चीज़ों को अगर आप दो कप तैयार कर रहे हैं तो तीन कप पानी में डालकर बॉईल करेंगे और बाद में जब ये बॉईल करके आप कप में डाल लेंगे तो उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। आप आधे नींबू का रस एक कप में डाल सकते हैं, जिससे फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा, हमारी इम्यूनिटी भी बूस्ट होगी और आप सब जानते हैं कि नींबू किस तरह से ज़िद्दी से ज़िद्दी मोटापे को कम करने में हमें मदद करता है। तो आपने देखा इसे तैयार कितना आसान है, कितना इजी है इसे तैयार करना और ये पीने में भी बहुत टेस्टी है, फ्लेवर में बहुत अच्छी है। आप देखेंगे कि आपको इसकी लत लग जाएगी और इसके इतने बेनिफिट हैं, इससे हमारी स्किन इतनी ग्लो करने लगती है, इसे पीने के बहुत लाभ हैं। इसे छोटा बच्चा भी पी सकता है और बूढ़ा व्यक्ति भी पी सकता है। इससे आपकी उम्र तो लंबी होगी ही होगी। ज़िद्दी से ज़िद्दी मोटापा, फैट कहीं पर भी है, टांगों में, हाथों में, पैरों में, आपकी पेट पर, आपके मुंह पर, कहीं पर भी है, ये निकाल कर बाहर फेंकेगा। ये थी मोटापे की बात। अगर हम बात करें एस्ट्रोलॉजी की, अगर आप मोटापे को एस्ट्रोलॉजी से जोड़ें तो हमारे कई ग्रह ऐसे होते हैं जो हमें मोटा करते हैं, हमें दिखने में कम आकर्षित बना देते हैं। तो इसके लिए एक रागे की अंगूठी आती है जो कि मोटापा बढ़ाने वाले ग्रहों को शांत करती है। अगर रागे की अंगूठी लेना चाहें, क्योंकि आम अंगूठी तो आपको मार्केट में मिल जाएगी, उसका कोई फ़ायदा नहीं है, सिद्ध की हुई अंगूठी होनी चाहिए, वो पहनेंगे तो आपको लाभ मिलेगा, आपके ग्रह शांत होंगे और मोटापा कम हो जाएगा। अगर आप वो लेना चाहें तो नीचे दिए नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। और अगर आप अपनी कुंडली रिलेटेड कोई सवाल करना चाहते हैं, आप पर कर्जा है, आपकी संतान नहीं हो रही या जॉब मनचाही नहीं मिल रही, शादी में देरी हो रही है, किसी भी तरह की दिक्कत है, तो आप कुंडली तैयार करवा सकते हैं। अगर आपके पास अपना जन्म समय, जन्म तारीख नहीं है, तब भी आपकी हाथों की लकीरों से आपकी कुंडली तैयार हो सकती है। ग्रहों के सिंपल उपाय करने से सभी प्रॉब्लम दूर हो सकती है। कुंडली देखने के हमारे चार्जेस हैं, आप नीचे दिए नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर कर सारी जानकारी ले सकते हैं। मैं उम्मीद करूंगी कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलें और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाएं, जिससे आपको आगे हमारी वीडियोस मिलती रहें और हम आपस में जुड़े रहें। मैं आंचल इसी तरह लेकर आती रहूँगी नई वीडियोस आपके अपने चैनल Health Meter में। फिर मिलेंगे, अब मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, गुड बाय।